किसान भाइयों, आप सभी का स्वागत है। गन्ने की ट्रेंच विधि से अगर हम बुआई करते हैं तो ट्रेंच में ही सिंचाई की जा सकती है। जैसा कि इस वीडियो में आप देख पा रहे होंगे, जब ट्रेंच की गहराई हम 30 सेंटीमीटर कर लें और खेत पहले जो हमारा प्लाट है उसकी लेवलिंग लैंड लेवलर से करा दें तो ट्रेंच में पानी लगाने से लगभग 50 प्रतिशत पानी की बचत, 50 से 60 परसेंट पानी की बचत की जा सकती है। इसमें आप ये देख पा रहे हैं कि एक वर्टिकल लाइन बनाई गई है, हमारे जो ट्रेंच हैं उनके उसको जोड़ती हुई एक वर्टिकल लाइन बनाई गई है और इसके पहले भी एक नाली बनी हुई है। इस नाली में पानी लगा करके और चार चार ट्रेंच में, पाँच ट्रेंच में एक साथ पानी को जाने दिया जाता है, जिससे नाली में जो है पानी आसानी से चला जाता है। लेकिन इसके लिए ज़रूरी है कि नाली कम से कम 30 सेंटीमीटर की गहरी हो और 50 मीटर से ज़्यादा लंबी ना हो। अगर नाली ज़्यादा लंबी हो जाती है तो पानी पहले छोर पर ज़्यादा हो जाता है, बाद में कम हो जाता है। इस विधि से बेहतरीन जमाव होता है, बहुत अच्छा germination हो जाता है अगर बोने के बाद आप पानी लगा दें। अभी आप देख रहे हैं यहाँ पर प्लांटिंग हो रही है और इस प्लांटिंग के बाद इसमें अगर नमी की कमी हो और आपकी ज़मीन बलुई मिट्टी है थोड़ी सी या लोम सॉयल है तो उसमें पानी आप अगर लगा दें और इस तरीके से आप मिट्टी से ढक भी सकते हैं, जो आसानी से गन्ना आपने पहले बोया है बहुत आसानी से इस विधि से ढका भी जा रहा है। और अगर पानी इस नाली में लगा दें तो आपके 50 से 60 परसेंट पानी भी बचेगा और जो पलेवा करने में पानी लगता है नमी बनाए रखने के लिए, वह पानी भी बचेगा। दूसरी जो सबसे बड़ी अच्छी बात है इसमें कि जो बीच का स्थान है, इंटर रो स्पेस, इसकी गुड़ाई आपको बार-बार नहीं करनी पड़ेगी, क्योंकि ये जब पानी हम जल प्लावन विधि से लगाते हैं तो बीच की जो मिट्टी है ये सख्त हो जाती है, हार्ड हो जाती है, जैसे पल्वराइजेशन और एरेशन काफ़ी कम हो जाता है। यहाँ पर आप देख सकते हैं किस तरीके से पानी, हल्का पानी लगाया गया। अगर ज़्यादा पानी आप लगा दें तो ये मिट्टी वापस गिर जाएगी और गन्ने के टुकड़े पर मिट्टी ज़्यादा हो जाएगी। इस विधि में यह भी ज़रूरी है कि मिट्टी आप गन्ने को बोने के बाद केवल दो से तीन सेंटीमीटर, लगभग दो अंगुल मिट्टी डालें और फिर हल्का पानी लगा दें। हल्का पानी लगाने से आपकी नमी बनी रहेगी और जमाव बढ़िया हो जाएगा। इसका एक और पहलू है कि जड़ों का विकास अच्छा होता है। सब सॉइल मॉइस्चर जो ज़मीन के अंदर की नमी है, ज़मीन के अंदर जो खुले हुए पोषक तत्व हैं वो पौधे को बराबर मिलते रहते हैं, इसलिए सभी पौधों की जो टिलरिंग है, ब्यात है, वो जल्दी होती है और जमाव भी जल्दी होता है। अच्छा गन्ना आप ले सकते हैं इस विधि से। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।